Fayde Ke Fund series में हम हर हफ्ते आपको म्यूचुअल फंड्स के बारे में जानकारी देते हैं। इस सीरीज में हम आपको स्मॉल कैप से लेकर लार्ज कैप तक तमाम कैटेगरीज के कुछ चुनिंदा फंड्स के बारे में बता चुके हैं। आज आज क्या बताने वाले हैं, तो आज हम म्यूचुअल फंड्स के एक बिल्कुल अलग पहलू के बारे में बताएंगे। आपको याद होगा कि हाल में ही टाटा टेक का I P O market में आया है और इसे लेकर investors में तगड़ी दिलचस्पी देखी गई। इसकी लिस्टिंग पाँच सौ रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले एक सौ चालीस फीसदी ऊपर यानी बारह सौ रुपए पर हुई और investors की चांदी हो गई। कई investors सोचते होंगे कि क्या म्यूचुअल फंड्स का भी I P O आता है, क्या इनमें भी पैसा लगाकर शेयर बाजार में कमाई हो सकती है? तो बस इसी मसले पर आज हम आपसे चर्चा करेंगे, यानी म्यूचुअल फंड्स के I P O पर। इन्हें N F O कहते हैं। N F O यानी new fund offer. जब asset management कंपनियां जो अपने नए फंड्स लेकर मैदान में आती हैं तो इन फंड्स को N F O कहते हैं। पूरी खबर डिटेल में समझते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं biz tak और मैं हूं श्रेया ठाकुर। तो हम बात कर रहे थे N F O के। ये ओपन फंडेड और क्लोज एंडेड फंड्स होते हैं। ओपन फंडेड जिनमें एक तय ड्यूरेशन तक की तक ही आपको पैसा लगाने का मौका मिलता है, जैसा कि I P O में होता है, एक तय वक्त तक ही इनमें पैसा लगा सकते हैं और फिर I P O list हो जाता है। आमतौर पर N F O में यूनिट्स दस रुपए के रेट पर आवंटित होती है, यानी अगर आप पांच हजार रुपए लगाएंगे तो आपको पांच सौ यूनिट मिलेंगी। अब N F O बंद होने के बाद investors ओपन एंडेड फंड्स में यूनिट्स खरीद या बेच सकते हैं। स्कीम के परफॉर्मेंस के हिसाब से यूनिट्स के भाव ऊपर नीचे होते हैं। सस्ते दाम पर मिलने के चलते कई investors N F O S में पैसा लगाने की तरजीह देते हैं। तो ये थी N F O के बारे में मोटी मोटी आपको जानकारी दे दी हमने। अब आपको बताते हैं कि फिलहाल सब्सक्रिप्शन के लिए कौन से फंड खुले हुए हैं। तो इस वक्त चार mutual fund N F O subscription के लिए खुले हुए हैं। इनके नाम है Axis U S Treasury Dynamic Bond E T F F O F, D S P Nifty Small Cap two fifty Quality fifty Index Fund, Motilal Oswal Small Cap Fund और Samco Dynamic Asset Allocation Fund. अब आपको एक एक करके इन सभी फंड्स के बारे में जानकारी देते हैं। सबसे पहले Axis U S Treasury Dynamic Bond E T F fund of funds की बात करते हैं। तो ये एक ओपन एंडेड स्कीम है जो कि ई टी एफ एस में पैसा लगाती है। इसके अंडरलाइंग इन्वेस्टमेंट्स में यू एस ट्रेजरी सिक्योरिटीज शामिल है। ये स्कीम पाँच दिसंबर को ओपन हुई है और ग्यारह दिसंबर को बंद हो जाएगी। तो इस स्कीम का investment objective overseas E T F S के यूनिट्स में पैसा लगाकर रेगुलर इनकम देना है। इस स्कीम को benchmark Bloomberg U S Intermediate Treasury T R I इस स्कीम को विनायक जयनाथ मैनेज करेंगे। इसमें आप पाँच सौ रुपए के मिनिमम इन्वेस्टमेंट से आप शुरुआत कर सकते हैं। ये स्कीम अपने एसेट्स का पचानवे से सौ परसेंट तक हिस्सा ओवरसीज ई टी एफ्स की यूनिट्स खरीदने में लगाएगी। अब बात D S P Nifty small cap two fifty quality fifty index fund की। ये ओपन एंडेड स्कीम है। ये Nifty small cap two fifty quality fifty index को ट्रैक करती है। इस स्कीम का N F O पाँच दिसंबर को खुला हुआ है और पंद्रह को बंद हो जाएगा। तो स्कीम का इन्वेस्टमेंट मकसद है Nifty small cap two fifty quality index के हिसाब से रिटर्न मुहैया कराना। इसका benchmark Nifty small cap two fifty quality fifty T R I है। इसके fund manager अनिल गिलानी और दीपेश शाह हैं। इसमें मिनिमम आप हंड्रेड रुपए लगा सकते हैं और ये ninety five to hundred percent corpus Nifty small cap two fifty quality fifty index वाले शेयरों में लगाएगी। अब Motilal Oswal small cap fund पर आते हैं तो ये भी ओपन एंडेड स्कीम है और स्मॉल कैप स्टॉक्स में पैसा लगाती है। इस स्कीम का N F O पाँच दिसंबर को सब्सक्रिप्शन के लिए खुला है और ये उन्नीस दिसंबर को बंद हो जाएगा। अब इसका benchmark Nifty small cap two fifty T R I है। स्कीम के मैनेजर हैं अजय खंडेलवाल, निकेल शाह, राकेश शेट्टी और अंकुश सूद। इसमें पाँच सौ रुपए के मिनिमम अमाउंट से आप एक मुश्त या एस I P investment कर सकते हैं। स्कीम पैंसठ से सौ फीसदी रकम स्मॉल कैप कंपनियों के शेयरों में, शून्य से लेके पैंतीस फीसदी पैसा स्मॉल कैप छोड़कर बाकी कंपनियों के शेयरों में लगता है। Zero to thirty five percent पैसा डेट और Money Market इंस्ट्रूमेंट, लिक्विड और डेट फंड्स में लगाने की भी इसमें गुंजाइश है। अब Samco dynamic asset allocation fund की बात करते हैं तो ये एक ओपन एंडेड फंड है। ये स्कीम सात दिसंबर को ओपन हुई है और इक्कीस दिसंबर को बंद होगी। इस स्कीम का मकसद शेयरों, equity derivatives, fixed income instruments और फॉरेन सिक्योरिटीज में पैसा लगाकर long term Capital appreciation हासिल करना है। ये scheme Nifty fifty hybrid composite debt fifty is to fifty index को ट्रैक करती है। इसके fund manager पारस मतालिया, उमेश कुमार मेहता, अभीरपुर मुखर्जी और धवल धनश्याम धनानी हैं। इसमें आप मिनिमम फाइव थाउजेंड रुपए से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। स्कीम का जीरो टू हंड्रेड परसेंट हिस्सा जो है वो इक्विटी या Equity related instruments में लगाया जाएगा और जीरो टू हंड्रेड परसेंट पैसा जो है वो डेट और Money Market इंस्ट्रूमेंट्स में कंपनी लगाएगी।
तो ये तो थी इन NFO की जानकारी। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक आम इन्वेस्टर को क्या इन NFOs में पैसा लगाना चाहिए या नहीं? तो चलिए इसका जवाब देते हैं आपको। तो असल में investors को किसी NFO में पैसा लगाने का फैसला तभी करना चाहिए जबकि उसमें कुछ खास मिल रहा हो। अगर ऐसा नहीं होता तो investors को पहले से मौजूद फंड्स में ही पैसा लगाना चाहिए जिनका ट्रैक रिकॉर्ड आपको पता हो। तो ये तो थी NFO के बारे में पूरी जानकारी और साथ ही हमने आपको मौजूदा वक्त में चल रहे NFOs के बारे में भी बताया। आपको Fayde Ke Fund का ये एपिसोड कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। अगले हफ्ते म्यूचुअल फंड से जुड़ी कोई और जानकारी या फंड के बारे में बताएंगे। तब तक के लिए देखते रहिए biz tak. Biz Tak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।